हे फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम गुप्ता और आज मैं आया हूँ आपको aperture के बारे में बताने। photography में aperture को एफ से डिनोट किया जाता है। aperture ही डिसाइड करता है कैमरे में कितनी अमाउंट ऑफ लाइट एंटर करेगी। लेंस के इस पार्ट को aperture कहते हैं। अगर ये छोटा होगा तो कैमरे में कम लाइट एंटर करेगी और अगर ये बड़ा होगा तो कैमरे में ज़्यादा लाइट एंटर करेगी। अगर aperture की वैल्यू बड़ी होगी, फॉर एग्जांपल एफ सिक्सटीन, तो कैमरे में लाइट कम एंटर करेगी और अगर aperture की वैल्यू कम होगी, फॉर एग्जांपल एफ वन पॉइंट एट, तो आपके कैमरे में लाइट ज़्यादा एंटर करेगी। और अब आप ये सोच रहे होंगे इस वैल्यू को कैसे यूज़ करें। अगर आपकी शूटिंग लोकेशन पर लाइट बहुत ज़्यादा है तो आप अपने aperture की वैल्यू को इंक्रीज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल एफ सिक्सटीन, जिसकी हेल्प से आपके कैमरे में लाइट कम एंटर करेगी। और अगर आपकी शूटिंग लोकेशन पर लाइट कम है तो आप अपने aperture वैल्यू को डिक्रीज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल एफ वन पॉइंट एट, जिसके हेल्प से आपके कैमरे में लाइट ज़्यादा एंटर करेगी। aperture की हेल्प से आप डेप्थ ऑफ फील्ड को भी कंट्रोल कर सकते हैं, जिसे हम आगे की वीडियोस में समझेंगे। So stay connected for my next video, जिसमें मैं शटर के बारे में एक्सप्लेन करूंगा। So don't forget to subscribe this channel. और आपको aperture के बारे में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें।